दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसी चाय की रेसिपी शेयर करने वाला हूं जिस चाय को पीकर आप अपने शरीर में जमी चर्बी को कम कर सकते हो, मोटापे को कम कर सकते हो, निकले पेट, मोटी कमर को ये पानी बना देता है। जी हाँ, इसके अलावा चाय आपके स्किन के लिए एक डिटॉक्सीफायर का काम करेगी, मुहासों और दाग धब्बों को ये दूर करेगी। अगर आपको डाइजेशन से जुड़ी कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो रोज इस चाय को जरूर पीना। यह कब्ज, अपच और ब्लोटिंग का इलाज करती है। इसके अलावा वो लोग जो अभी तो फिट हैं, है ना, लेकिन चाहते हैं कि शरीर हमेशा बैलेंस में रहे, फिट रहे, शरीर में चर्बी ना जमे, तो ये चाय उनमें बहुत फायदा करेगा। आपको फिट एंड फाइन बनाकर रखेगा। शरीर में चर्बी बढ़ी है तो उसे कम करने में आपकी मदद करेगा। इसके अलावा आपके स्किन को खूबसूरत बनाएगा, आपके बालों को रेशमी, मुलायम, चमकदार बनाएगा और साथ ही साथ आपके पूरे शरीर को डिटॉक्स करेगा। तो आज इस वीडियो में हम सिर्फ दो चीजों से बनाने वाले हैं आयुर्वेदिक रामबाण डिटॉक्स और वेट लॉस ड्रिंक। चलिए कैसे तैयार करना जानते हैं। हम सबसे पहले इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं दोस्तों, वो है सौंफ। आपको पता होगा कि सौंफ औषधीय गुणों से भरपूर होती है। हर घर में सौंफ हम इस्तेमाल करते ही हैं, है ना। आयुर्वेद में सौंफ के बारे में बहुत ही अच्छे से बताया गया है। सौंफ की तासीर की बात की जाए तो उसकी तासीर ठंडी होती है और यह आपके शरीर में या खून के अंदर जितनी भी टॉक्सिन जमा है, यानी जितनी भी गंदगी जमा है, उसे निकाल कर बाहर कर देती है। और ये हम सभी को पता है कि अगर हमारा खून साफ होगा तो हमारे शरीर की बीमारियां हैं ना, वो अपने आप खत्म हो जाएगी और हम हमेशा हेल्दी रहेंगे। सौंफ में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुणों की वजह से यह पेट के लिए बहुत अच्छी होती है, शरीर को अंदर से ठंडा रखती है, एसिडिटी को दूर करती है और यह हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। अगर आपका शरीर पित्त प्रकृति का है, शरीर में गर्मी ज्यादा बनती है, पेट में गर्मी ज्यादा बनती है, तो उसके लिए सौंफ बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है। सौंफ के इसके अलावा भी बहुत से फायदे हैं, इसका इस्तेमाल हर कोई कर सकता है। दूसरी चीज जो हम इस्तेमाल करेंगे वो है हरी इलायची। बात करें इलायची के बारे में तो यह मुंह से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं होती है ना, उनको दूर करती है। चाहे मुंह की बदबू हो या फिर पायरिया हो या मसूड़े कमजोर हो गए हों, तो उसमें बहुत फायदा करेगी। इसके अलावा गुणों से भरपूर इलायची में एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। एक स्टडी के मुताबिक दोस्तों, इलायची में अलग-अलग तरह के बैक्टीरिया और फंगल इन्फेक्शन को खत्म करने का गुण भी होता है। तो जिन भी महिलाओं को ल्यूकोरिया की समस्या हो, सफेद पानी की समस्या हो, यूटीआई की समस्या हो गई हो, है ना, पीरियड्स बहुत ज्यादा हैवी आते हैं या फिर आप बहुत ज्यादा कमजोरी महसूस करते हैं, जल्दी थक जाते हैं, तो ऐसे में इलायची आपको बहुत ज्यादा फायदा करेगी। कुछ स्टडीज के अनुसार इलायची मेटाबॉलिक सिंड्रोम को ठीक करने में भी मददगार होती है। मेटाबॉलिक सिंड्रोम दरअसल हेल्थ कंडीशन का एक ग्रुप होता है जिसके अंतर्गत दिल की बीमारियां और टाइप टू डायबिटीज भी आती है। इसके अंतर्गत मोटापा, हाई शुगर, High blood pressure, high cholesterol की बीमारियों का ग्रुप आता है। तो इलायची का इस्तेमाल आपको रोज के खाने में ज़रूर करना चाहिए। ये आपके पूरे शरीर को हेल्दी बनाए रखता है। वैसे भी इलायची का इस्तेमाल कई आयुर्वेदिक दवाओं में भी किया जाता है। इलायची के सेवन से हमारे लीवर को भी बेहतर काम करने में मदद मिलती है, जो कि हमारे शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में काफ़ी अहम भूमिका निभाता है। आप दोस्तों, शरीर में होने वाली किसी भी तरह की बीमारी को खत्म करने के लिए इस चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे छोटे बच्चे को भी पिला सकते हैं, यानी पाँच छह साल के बच्चे से लेकर बड़े बुज़ुर्ग कोई भी इस चाय को पी सकते हैं। छोटे बच्चों में जो कब्ज की प्रॉब्लम होती है ना, या पेट में जो दर्द रहता है, उससे भी इस चाय को पीने से आराम मिलेगी। चलिए, आगे मैं बताता हूँ इसे तैयार कैसे करना है। इस चाय को बनाने के लिए आपको एक बर्तन में लगभग 500 सौ के करीब पानी लेना है। आधा लीटर पानी ले लीजिए। फिर इसमें पानी में डाल देना है आपको दो चम्मच सौंफ। यहाँ पर मोटी सौंफ का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप भी इस चाय को बनाने के लिए मोटी सौंफ का ही इस्तेमाल कीजिएगा। जब सौंफ अच्छे से उबलने लगे ना, तब इसमें आपको डाल देना है दो हरी इलायची। आपको हरी इलायची को कूट कर पानी में ऐड करना है इस तरह से। इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद आपको इसे अच्छे से उबलने देना है, ताकि इन चीज़ों का गुडनेस, इन दोनों ही चीज़ों का अर्क, औषधीय गुण इस पानी में आ जाए। हमें इस पानी को लगभग चार से पाँच मिनट तक उबालना है, यानी तब तक उबालना है जब तक यह 500 ml पानी जो है ना 300 से 350 ml तक ना रह जाए। जब यह 300 ml तक रह जाए तो आपको गैस को ऑफ़ कर देना है और कुछ समय के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। जब यह थोड़ा सा पीने के लायक हो जाए तो आप इसे छान कर एक कप में निकाल लीजिए। दोस्तों, आपका यह पावरफुल चाय बनकर तैयार हो गया है। इसकी क्वांटिटी मैंने ज़्यादा बनाया है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी को कम भी कर सकते हैं। आप 500 सौ पानी की जगह यहाँ पर 300 से 350 ml पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जिससे कि आपको पूरा भरकर गिलास पीने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप कम मात्रा में भी बनाकर इसका सेवन कर सकते हैं। लेकिन एक व्यक्ति के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर दो चम्मच सौंफ और दो हरी इलायची का इस्तेमाल ज़रूर करना है। पानी कम या फिर ज़्यादा रख सकते हैं। चलिए, अब जानते हैं इसका सेवन आपको कब करना है। दोस्तों, आप इस वेट लॉस चाय को दिन में कभी भी ले सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, खाना खाने के कम से कम एक घंटे पहले या फिर एक घंटे के बाद ही इसका सेवन कीजिएगा। खाना खाने के तुरंत बाद इसका सेवन नहीं करना है, कम से कम एक घंटे का गैप ज़रूर रखना है। आप सुबह नाश्ता करने के आधे से एक घंटे पहले इसका सेवन कर सकते हैं। नाश्ता करने के एक घंटे के बाद भी इसका सेवन किया जा सकता है। आप दोपहर के खाना खाने के एक घंटे के बाद इस चाय को ले सकते हैं या फिर रात को खाना खाने के एक घंटे के बाद भी इसे लिया जा सकता है। दिन में एक बार ज़रूर इसका इस्तेमाल करें। अगर इसका ज़्यादा फ़ायदा देखना चाहते हैं तो इस वेट लॉस ड्रिंक का सेवन आप सुबह खाली पेट कीजिएगा और इसके साथ साथ फ़िज़िकल एक्टिविटी ज़रूर रखिएगा, जैसे कि योगा, एक्सरसाइज, वॉकिंग, रनिंग, जो आपसे बंद पड़े आप ज़रूर कीजिएगा। साथ में अगर एक्सरसाइज भी करेंगे तो इससे आपको फ़ायदा दोगुना देखने को मिलेगा। इस चाय को पीने से आपका पूरा शरीर डिटॉक्स हो जाएगा। इसे आप भी पीजिए और घर में सभी लोगों को पीने को दें, ताकि उनके शरीर में जो बीमारियाँ हैं ना, उनसे उनको आराम मिल सके।
इस चाय को पीने से इम्यूनिटी भी मजबूत होगी और खून भी आपका साफ होगा। तो दोस्तों, आप इसको एक बार जरूर ट्राई करके देखिए, यकीन मानिए यह चाय आपके हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होगा। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट्स कर बताइएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। धन्यवाद।